हाँ जी नमस्कार, कैसे हैं आप लोग सभी? Good evening. Jitendra, Raj, Rohit, Sunil, Pankaj, Kiran, Hariom, Krishna, Sunny, Parvati, Akanksha, Pankaj, Bhagirath, Kapil, Pradeep, Reena, Shivani, Durga, Hariom, सभी का स्वागत। Good evening. क्या हाल चाल है आप सबके? एकदम बढ़िया। हाँ जी, हम एकदम ठीक हैं, एकदम बढ़िया हैं, फर्स्ट क्लास हैं। चलो, आज का हमारा जो टॉपिक है लाभ हानि के अंतर्गत जो आता है छूट, या जिसको आम जनता क्या कहती है Discount इंग्लिश में। आज हम Discount से जुड़े हुए सवाल करने वाले हैं, ठीक है? तो एकदम तैयार रहिएगा, Discount रिलेटेड क्वेश्चंस हम करेंगे। आपको पता है कि हम कोई एक चीज पकड़ते हैं लाभ हानि, तो लाभ हानि बहुत बड़ा चैप्टर है, है ना? आ, अगर आप मेरे maths फाउंडेशन में जाओगे तो मुझे लगता है लाभ हानि कम से कम मैंने तेरह या चौदह घंटे उसमें पढ़ाया होगा। तो अब पूरा तो पढ़ाना अभी यहां पे पॉसिबल नहीं है, तो हमने केवल Discount पकड़ा है। फिर Discount में भी जो चीजें हैं बेसिक, वो हम यहां पर समझेंगे। तो मैं पहले थोड़ा सा आपको बेसिक बताऊंगा, बेसिक बताने के बाद फिर हम क्वेश्चंस की तरफ चलेंगे। तैयार हैं सब लोग? चलिए, तो आपको पता है कि हमने सबसे पहले सरलीकरण पढ़ा था, फिर आय व्यय और बचत पढ़ा था, घातांक और करनी पढ़ा था कल। आज बारी है छूट की और कल बारी है शेषफल। रिमाइंडर वाले जो सवाल आते हैं ना, शेषफल वाले, रिमेनिंग वाले, रिमाइंडर वाले, वो हमारा नेक्स्ट टॉपिक रहेगा, तो आप उसको अटेंड करिएगा। और ये पूरे दस दिन का शेड्यूल है, ये दस दिन खत्म होंगे फिर मैं आपको अगले दस दिन का शेड्यूल दूंगा और ये हमारा जारी रहेगा। फिर समय कार्य में हम कार्य छोड़ने वाले सवाल करेंगे, इकाई अंक वाले सवाल करेंगे, कंपाउंड इंटरेस्ट में गुने वाले प्रश्न करेंगे, एलसीएम एचसीएफ, विभाज्यता, और इस क्लास को अटेंड करने के फायदे क्या-क्या हैं वो आपको अब पता ही है, है ना। और आप जब WiNNERS के चैनल पे जाएंगे और प्लेलिस्ट सेक्शन में जाएंगे तो जितनी भी पुरानी क्लासेस है वो आपको दिख जाएगी। एक प्लेलिस्ट बनी हुई है टारगेट 2024 के नाम से, और इसके अंदर जो क्लासेस हो रही है, आगे जो होंगी और जो हो चुकी है लेटेस्ट की, वो आपको इसमें मिल जाएगी प्लेलिस्ट में, तो आप इसमें से देख लेना, ठीक है। और डिजिटल सम आपने पढ़ा है नहीं पढ़ा है मुझे नहीं पता, नहीं पढ़ा है तो भाई पढ़ लो, क्योंकि आज भी जब हम करेंगे तो डिजिटल सम की जरूरत पड़ेगी, और डिजिटल सम हर तैयारी करने वाले स्टूडेंट को आना ही चाहिए। और ये आप जब एक आध बार पढ़ोगे तभी समझोगे कि अरे ये तो बहुत काम की चीज है। तो आप यूट्यूब पे सर्च करिए digital sum by Aditya Patel, दो लेक्चर्स आपको मेरे मिलेंगे, और आपने जिस दिन इनको पढ़ लिया उस दिन से आपका जीवन अलग ही दिशा में चला जाएगा, कैलकुलेशन आपका सातवें आसमान को छू जाएगा।
ठीक है, थोड़ा सा मैंने चेंज ये करा है कि कल रविवार को हम पढ़ाई ना करके, क्योंकि आपको पता है कि रेलवे भी लगातार एक्टिव है, तो कल रात को आठ बजे, रविवार को रात आठ बजे, क्योंकि कल संडे है, तो मैं आपको बीच बीच में एनटीपीसी, ग्रुप डी और आने वाली जो भी भर्तियां हैं, क्योंकि आप भी कहीं ना कहीं जानना चाहेंगे कि सर इनमें कितनी सैलरी होती है, पढ़ना क्या होता है, सिलेबस क्या होता है, क्या पूछा जाता है, सीबीटी वन, सीबीटी टू, तो कल कल रात को आठ बजे मैं एनटीपीसी की पूरी जानकारी दूंगा, ए टू जेड पूरा उसका पोस्टमार्टम करेंगे। फिर उसके बाद जब आप चाहोगे तो एक दिन ग्रुप डी की पूरी जानकारी दे दूंगा मैं। तो कल संडे स्पेशल रेलवे का एनटीपीसी, क्योंकि इसको ये नॉन टेक्निकल पोस्ट है, इसको सब भर सकते हैं, इससे आप क्या बनते हैं, क्या पद मिलते हैं, क्या प्रोसेस रहती है, वो सब मैं बताऊंगा। क्योंकि रेलवे पांच साल से जो भी था उसको हम छोड़े, आगे क्या होगा उसको छोड़े, इस साल जागा हुआ है, तो बहती गंगा में हाथ धोना ही समझदारी है। और आप किसी भी राज्य के हो, कोई भी आपका लक्ष्य हो, रेलवे के फॉर्म आपको जरूर भरने चाहिए। मैं अपनी तरफ से जो भी सपोर्ट होगा वो आपको करूंगा, गाइडेंस हो, प्रिपरेशन हो, सिलेबस और जहां जहां जो मदद लगेगी। तो कल रात को आठ बजे अगर आप रेलवे एनटीपीसी के बारे में नहीं जानते हैं तो कल जुड़िए, कल मैं इसके बारे में पूरी जानकारी आपको दूंगा। और इसके अलावा और जो परीक्षाएं आगे आ रही है उन सबकी जानकारी दूंगा। रेलवे ने अपना एग्जाम कैलेंडर निकाल दिया है और पूरा बता दिया है कि भाई इस साल हम कब कब नोटिफिकेशन निकालेंगे, अगले साल कब निकालेंगे, और ये साल दर साल चलेगा ऐसा कहना है। उसका वीडियो अलग से उपलब्ध है, वो आप लोग देख लेना। तो कल रात को आठ बजे एनटीपीसी की संपूर्ण जानकारी, और परसों जो हमारा नेक्स्ट चैप्टर है शेषफल पर आधारित प्रश्न, क्वेश्चन बेस्ड ऑन रिमाइंडर, वो हम करेंगे। उम्मीद है आप समझ पाए होंगे। और एक छोटी सी चीज आप सबको और मैं दिखाना चाहता हूं, पहले मैं अपने आप को गायब करूंगा ताकि आपको फोटो और क्लियर दिखे। तो आपको पता होगा, आपको पता होगा कि हमने मेरे बर्थडे पर लंच विद आदित्य सर करके एक स्कीम निकाली थी, जिसमें हमने एक टेस्ट लिया था और उसमें लकी ड्रॉ के माध्यम से दस बच्चों को चुना था। तो आज वो सभी विद्यार्थी Indore आए थे, आज उनके साथ हमने लंच किया, उन्हें Indore के दर्शन कराए। आपको मेरे बाजू में फोटो दिखेगी, ठीक है, राजबाड़ा है, लाल बाग पैलेस है, यहाँ का अन्नपूर्णा मंदिर है, फिर काफी चर्चाएं हुई, ऑफलाइन क्लासेस की विजिट, ये सब मैंने आज सारे विद्यार्थियों को कराया है। तो आज मेरा पूरा दिन इन विद्यार्थियों के साथ ही बीता है, ठीक है। चलो, इसका फुल वीडियो भी आएगा, जल्द ही आपको वीडियो भी हम देंगे और उसमें सारी जानकारी और कैसा रहा वो सब आपको बताया जाएगा, ठीक है। चलो भाई, अब बातें खत्म करते हैं और अब जरा बेसिक समझ लेते हैं। तो सबसे पहली चीज आप समझें, एक तो होता है भैया Discount, जिसको शुद्ध हिंदी में हिंदी में हम छूट कहेंगे और शुद्ध हिंदी में हम इसको बट्टा कहेंगे। ठीक है, अब आपको इसके अलावा तीन चीजें पता होनी चाहिए। पहला आपको यह पता होना चाहिए कि क्रय मूल्य क्या होता है, यानी कॉस्ट प्राइस क्या होती है। फिर आपको यह पता होना चाहिए कि विक्रय मूल्य क्या होता है। जल्दी जल्दी बता देता हूं क्योंकि ये मैं बताऊंगा तो आधा घंटा मुझे लगता है ये सबको डिटेल में समझाने में, पर मैं आपको जल्दी जल्दी बता देता हूं, जितना काम का है वो बता देता हूं। और तीसरा होता है आपका अंकित मूल्य, ठीक है, जिसे हम इंग्लिश में क्या कहते हैं, इंग्लिश में कहते हैं मार्क्ड प्राइस, है ना भाई। तो थोड़ा सा बेसिक समझा रहा हूं, ध्यान से आप समझिएगा। और फिर हम डिस्काउंट के टाइप्स भी देखेंगे कि डिस्काउंट के प्रकार क्या-क्या होते हैं। ठीक है, तीन चीजें आपको पता होनी चाहिए, पहला क्रय मूल्य, दूसरा विक्रय मूल्य, तीसरा अंकित मूल्य, है ना। हाँ, अब यहां पे क्रय मूल्य का मतलब होता है जब आप कोई चीज जितने में भी खरीदते हैं उसे हम क्या कहते हैं, क्रय मूल्य कहते हैं। आपने कोई चीज सौ रुपए में खरीदी तो ये उसका क्रय मूल्य हो गया, लागत मूल्य हो गया। अब जनरली जो चीज जितने की बनती है, जितने की हमें पड़ती है, एक दुकानदार के पॉइंट से सोचें, कंपनी के पॉइंट से सोचें, तो वो क्या करते हैं, उसकी कीमत बढ़ा के लिख देंगे कि भैया एमआरपी। इसको आप और हम अपने निजी जीवन में किस नाम से प्रयोग करते हैं, डे टू डे लाइफ में हम इसको क्या कहते हैं, एमआरपी। सौ रुपए की चीज है, हमने उसके ऊपर क्या लिख दिया, हमने उसके ऊपर लिख दिया 140, ये हो गई उसकी एमआरपी। फिर भारत के हर नागरिक का जो एक राष्ट्रीय अधिकार है, बार्गेनिंग करना, मोल भाव करना, डिस्काउंट मांगना, है ना। तो जब हम दुकानदार से बोलते हैं कि नहीं कम तो करना पड़ेगा, तो दुकानदार ने मान लो उसी चीज को आपको कितने में दे दिया, 125 में, और हमारी खुशी सातवें आसमान पर, क्योंकि हमने 15 रुपए कम कराए हैं, लेकिन हमें यह नहीं पता कि 25 रुपए महंगा खरीदा है, है ना। खैर ये तो विधि का विधान है, ये तो अगर जितने का मिल रहा है उतने में बेचेंगे तो फिर सामने वाला कमाएगा क्या, है ना। तो तीन चीजें आपको यहां पे समझनी है, क्रय मूल्य, अंकित मूल्य और विक्रय मूल्य। अब अगली बात यह है कि अंकित मूल्य और विक्रय मूल्य के बीच में जो संबंध होता है उसे ही छूट कहा जाता है, उसे ही डिस्काउंट कहा जाता है, यह ध्यान रखिए। हम कभी भी डिस्काउंट देंगे तो डिस्काउंट हमेशा किस पे दिया जाता है, तो आपका जवाब होगा अंकित मूल्य पे। अंकित मूल्य पर डिस्काउंट देंगे तो हमें क्या प्राप्त होगा, हमें प्राप्त होगा विक्रय मूल्य। ठीक है, फिर क्रय मूल्य और विक्रय मूल्य के बीच में जो आता है उसे ही लाभ या हानि कहते हैं, है ना, उसे ही Profit या Loss कहते हैं। एक चीज और ध्यान रखिएगा कि जब भी आपको Profit या Loss पर पता लगाना है कि भाई मुझे कितने का लाभ हुआ कितने की हानि हुई, तो जो भी लाभ हानि है आप हमेशा कैलकुलेट करते हैं क्रय मूल्य पे, कॉस्ट प्राइस पे मल्टीप्लाई बाय 100। लाभ या हानि की गणना हमेशा क्रय मूल्य पे होती है, कॉस्ट प्राइस पे होती है, यह ध्यान रखना, ठीक है। हम्म लेकिन Discount की बात करूं मैं तो Discount के केस में क्या होता है भाई, जो भी Discount है उसके लिए हमेशा मार्क्ड प्राइस, यानी आप अंकित मूल्य हमेशा कैलकुलेट करोगे, अंकित मूल्य पर कैलकुलेशन करोगे एंड मल्टीप्लाई 100 का करोगे। मैं फिर से अपनी बात रिपीट कर रहा हूं, Discount हमेशा अंकित मूल्य पर कैलकुलेट होता है, लाभ या हानि हमेशा क्रय मूल्य पर कैलकुलेट होता है, है ना। तो आपको Discount पता लगाना है। अच्छा, Discount देने के बाद पता चलता है विक्रय मूल्य, है ना। तो Discount किस पे कैलकुलेट करोगे, अंकित मूल्य पर मल्टीप्लाई बाय 100, पता चलेगा कितने परसेंट का Discount दिया। दूसरी बात, लाभ या हानि पता लगाना है तो लाभ हानि हमेशा कैलकुलेट होगा क्रय मूल्य पे, नीचे रखोगे क्रय मूल्य गुणा करोगे 100 का, तो पता चलेगा कितने का Profit या Loss परसेंटेज में हुआ। उम्मीद है दोनों बातें आपको समझ में आ गई होगी, है ना। अगली बात करते हैं। अब आपको एक चीज और पता होना चाहिए कि Discount के दो टाइप होते हैं। हमारे पास खाली जगह है क्या? हाँ, एक चीज मैं आपको और बता देता हूं, इसके टाइप्स यानी इसके प्रकार। किसके? Discount के दो प्रकार के Discount होते हैं। एक को हम कहते हैं एकल छूट, इसको और समझ लो फिर क्वेश्चंस पे चलेंगे। एकल छूट को हिंदी में कहते हैं, इंग्लिश में कहते हैं सिंगल Discount. और दूसरा होता है भाई क्रमिक छूट, जिसको इंग्लिश में कहते हैं सक्सेसिव Discount, ठीक है। और आपने ये दोनों ट्रेंड कई बार देखे होंगे। एक उदाहरण देता हूं, मैंने एक तरफ लिखा 25% की छूट, आपके पास एक विज्ञापन है जिसमें क्या लिखा है, 25% की छूट, और दूसरी तरफ क्या लिखा हुआ है, 15% व 10% की छूट, ठीक है। चलो एक काम करते हैं, हम इसको और कर लेते हैं, हम इसको 24% कर लेते हैं, है ना। एक तरफ लिखा है 24% की छूट और एक तरफ लिखा है 15% व 10% की छूट।
दोनों में मतलब आपको मैं समझा रहा हूं, दोनों का मतलब क्या है, ध्यान से सुनिएगा। जो पढ़ने वाले बच्चे हैं वो फुल स्क्रीन पे पढ़ें, आप कमेंट में अपनी ऊर्जा और अपनी ताकत को बिल्कुल भी खराब ना करें। जो कमेंट वाले हैं उनको कमेंट में परेशान होने दो, उनको पढ़े रहने दो। आप पढ़ने वाले बच्चे हैं, फुल स्क्रीन पे पढ़ें। मैं पूरी ताकत लगाऊंगा पढ़ाने में, आप अपनी ताकत लगाइए पढ़ने में, है ना। फुल स्क्रीन करके पढ़ो, जहां जरूरत होगी मैं खुद आपसे कमेंट करने का बोलूंगा। पढ़ने पे ध्यान लगाओ यार आप, बाकी सबको जान दो, है ना। अब आपके सामने दो स्कीम है, है ना। 24% का मतलब है कि एक बार में ही 24% का डिस्काउंट। मतलब इसको मैं कैसे कहूंगा, मैं कहूंगा कि भाई अगर कोई चीज 100 रुपए की है तो सीधा मुझे 24 रुपए की छूट मिल रही है, मतलब वो चीज मुझे कितने रुपए में मिल जाएगी, वो चीज मुझे 76 में मिल जाएगी। ये वन टाइम है, इकट्ठी है, वन शॉट है, एक बार की छूट फिक्स है, 24% मिलेगा। जितने की भी चीज है 24% डिस्काउंट के बाद मिलेगा। 100 में से 24 रुपए गए, आपको कितना पे करना है, 76। अब उस तरफ चलते हैं। देखो आपको लगेगा कि ये 25% है, 15% प्लस 10% आपको क्या लगेगा कि ये 25% है। और कई लोग मुझे लगता है कि जब उनके सामने दो ऑप्शन होंगे, एक तरफ 24% चुनना है, एक तरफ 15 और 10% चुनना है, अधिकतर लोग जिनका गणित कमजोर होगा और लेकिन लालच ज्यादा होगा वो बोलेंगे ये ज्यादा अच्छा है ना यार, 15 और 10 25, 25% डिस्काउंट मिल रहा है। और यहीं पे आपके साथ जो है क्या हो जाएगा, खेला होबे हो जाएगा, है ना। देखो इसका मतलब यह है कि पहले 15% का डिस्काउंट मिलेगा, फिर 10% का डिस्काउंट मिलेगा। कैसे? कोई भी चीज है तो वो डायरेक्ट 25 का डिस्काउंट नहीं देंगे, पहले 15 का डिस्काउंट देंगे। तो 100 में से 15 गया, आपके पास कितना बचा, 85। अब 85 पर 10% डिस्काउंट मिलेगा, 85 पर 10% का डिस्काउंट मिलेगा। तो 85 का 10% क्या होता है, 85 का 10% निकालने जाओगे तो वो 8.5 आएगा, ठीक है। तो 85 में से 10 कम नहीं होगा, 85 का 10% कम होगा। 85 का 10% 8.5, अगर इसको आपने घटाया तो 5 गया, 3 गया, तो यह आएगा 76.5। यानी आपको कितने रुपए देने पड़ेंगे, 76.5। और ऐसा अमेजॉन, फ्लिपकार्ट और कई कंपनीज इस प्रकार के ऑफर निकालती है। इसको आप लिखा हुआ ऐसा दिखोगे, 15% प्लस 10% ऑफ, आपने कभी ऐसा प्लस लगाया हुआ दिखा होगा। तो कभी भी ऐसा लिखा दिखे, इसका मतलब ये एक डिस्काउंट नहीं है, ये डिस्काउंट पर डिस्काउंट है। केवल देखो 25% लिख देते तो 25 देना पड़ता, 15 प्लस 10 लिख दिया तो गड़बड़ हो गया मामला, है ना। अभी हम ये भी कैलकुलेट करेंगे कि ये है कितना। तो आपका फायदा किधर था, इधर 100 रुपए पर 24% का डिस्काउंट, यानी यहां पे 76 रुपए देने पड़ रहे थे। केवल लिखने का तरीका बदलने से उन्होंने 50 पैसे का फायदा कमा लिया, है ना। आपको वही चीज जो 76 में मिल रही थी वो अब कितने में मिल रही है, 76.5, जबकि आपको क्या लग रहा था कि 25% का डिस्काउंट है। नहीं, आपको नुकसान है इस डील में। 24% ज्यादा फायदेमंद है बजाय 15 और 10% डिस्काउंट लेने के। तो सवाल ही उठता है कि यह है कितना, और ऐसे सवाल भी परीक्षा में आते हैं। आपसे कहा जाएगा कि 15% और 10% की छूट को एकल बट्टा बताओ, 15% और 10% की क्रमागत छूट का एकल बट्टा बताओ। मैं फिर से प्रश्न हिंदी और इंग्लिश दोनों में बोल रहा हूं, सुनिएगा। 15% और 10% के क्रमागत छूट को एकल छूट में बदलिए। Convert 15 and 10% successive discount into single discount. तो सवाल ये उठता है कि सर अगर ये 25 नहीं है तो ये है कितना? आइए सत्य की खोज करते हैं। तो भाई आपके पास 100 है, पहले आपने 15 दे दिया, खैर हमने 100 माना ही है तो कोई दिक्कत ही नहीं है, हम बस इनका अंतर ले लेते हैं, 100 मान के ही हमने करा है। तो 100 में से अगर 76.5 घटाया तो एक्चुअल में ये 24.5%, सॉरी एक्चुअल में ये कितना था, एक्चुअल में ये 23.5% था। ठीक है, ये कितना परसेंट डिस्काउंट है? अगर इसको मैं एकल बट्टा बनाता हूं, सिंगल डिस्काउंट बनाता हूं, सो दिस इज 23.5। तो आपको जो 15 प्लस 10 25% दिख रहा है, दैट इज नॉट 25%, वो है 23.5%। तो आप सोचो 24% में फायदा है कि 23.5 में फायदा है। उम्मीद है आप समझ पा रहे होंगे। अभी इनसे जुड़े हुए हम बहुत प्रकार के सवाल करने वाले हैं और मामला आपका धीरे धीरे क्लियर होते जाएगा। क्लियर है? यहां तक बात समझ में आ गई सभी को, है ना? अच्छा, मैं आपको आगे बता दूं एक चीज और कि आप इनको ऐसे भी बदल सकते हो। एक सूत्र का भी प्रयोग होता है, x plus y, x into y बटे सौ। आपके पास अगर दो डिस्काउंट है और आपको पता लगाना है कि भाई टोटल कितना, तो आप इसमें रख दो। देखो x प्लस वाई यानी 15 प्लस 10 कितना हो गया 25, फिर आएगा 15 इंटू दस, ठीक है, तो ये आ जाएगा 25 और 15 और 10 डेढ़ सौ बटे सौ यानी आ गया 1.5। 25 में से 1.5 गया तो आप कह सकते थे कि सर ये कितना है, 23.5 है। ठीक है, जितनी बात समझ में आ रही उतनी समझो, अगर कुछ ऊपर से जा रहा है तो लोड मत लो, अभी मैं सब आपको सिखाऊंगा। प्रश्नों से चीजें ज्यादा अच्छे से समझ में आती है तो अभी बढ़िया आपको समझ में आएगा, चिंता नहीं करना। ठीक है, बेसिक आपको क्लियर है यहां तक, कोई दिक्कत परेशानी तो नहीं है?
चलिए तो अब थोड़े नॉर्मल सवालों पे हम बढ़ते हैं। मैंने आपको दो चीजें बताई, पहला तो क्रय मूल्य, विक्रय मूल्य, अंकित मूल्य, इनका संबंध। फिर हमने सीखा Discount किस पे कैलकुलेट होता है और Profit या Loss किस पे कैलकुलेट होता है। दूसरी बात, हमने टाइप्स ऑफ Discount देखे, Discount के प्रकार देखे। Discount दो प्रकार के होते हैं, एकल और क्रमिक, यानी सिंगल और सक्सेसिव। कैसे कैलकुलेट होते हैं, क्या होता है, वो हमने समझा। बाकी चीजें प्रश्नों के साथ हम सीखेंगे तो ज्यादा आनंद प्राप्त होगा। तो पहला सवाल आपके सामने है, बताए सभी इसका आंसर। रेलवे का ही पहला सवाल है अपना भाई, है ना। और ये क्लास आगे जो रेलवे, एसएससी या पुलिस या एसएससी के जो दूसरे एग्जाम्स हैं, जीडी, इन सब में आपको बहुत काम आनी है, है ना। सवाल बहुत अच्छे चुन चुन के हम लाते हैं, आपको बहुत फायदेमंद ये क्लास रहने वाली है। हाँ चलो, लाइक के बटन का प्रयोग करो जरा। हाँ चलो बता दूं, एक वस्तु का अंकित मूल्य 170 और विक्रय मूल्य 130 है, छूट बताइए। मैंने आपको पहले ही कहा है और आया हुआ सवाल है, Discount हमेशा किस पे कैलकुलेट करते हैं? अंकित मूल्य पे। मार्क्ड प्राइस यानी एमआरपी 170 है और बेचा कितने में है भाई? बेचा 130 में है। तो 170 पर 40 रुपए का Discount दिया है, 40 का Discount is given on 170। नीचे आप हमेशा मार्क्ड प्राइस रखेंगे, ये बात ध्यान रखें। तो आपके जीरो से जीरो गया तो ये आ गया 400, ये आ गया 17, है ना। तो सॉल्व करो, 17 का दुगना हो गया 34, 34, बचा 6 और 0, फिर 17 तिया इक्यावन, तो तेईस दशमलव, अच्छा उसमें भी फिर तेईस, तेईस वाले भी दो ऑप्शन है, तो ये दो आंसर तो नहीं हो सकते, है ना। तो आपने कर दिया छह जीरो, सत्रह तिया इक्यावन, बचा नौ जीरो, तो अब कितना हो जाएगा सत्रह इंटू पांच पिचासी, तो तेईस दशमलव पांच वाला आंसर आएगा, है ना। तो आपका आंसर आएगा कि यहां पे कितने का Discount दिया गया है, 23.53% का, तेईस दशमलव पांच तीन का। सी आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। कोई तकलीफ?
आया भाई समझ में? इसलिए मैंने आपको बेसिक पहले पढ़ाया। चलिए दूसरे सवाल पर चलते हैं, ध्यान से पढ़िएगा। 25% की छूट देने के बाद विक्रय मूल्य 24,750 है। यदि क्रय मूल्य अंकित मूल्य का 60% है तो क्रय मूल्य क्या होगा? मैं आपको पहले यह बोलता हूं कि जब भी ऐसी दो तीन कंडीशंस हो ना तो एक एक से करना है अपने को काम। हम हालांकि सबको आखिरी में इकट्ठा कर देंगे पर बारी बारी से चलेंगे। पहले इसको देखते हैं। 25% की छूट देने के बाद मेज का विक्रय मूल्य इतना है। अच्छा, मैं आपको एक चीज और सिखा देता हूं रेशो वाली। मैं आपको थोड़ा सा पीछे लेकर चलता हूं, इस फोटो को बाजू कर देता हूं, अपने पास जगह है तो मैं आपको यहां पे एक चीज और सिखा देता हूं कि डिस्काउंट में आप रेशो का यूज कैसे करोगे, इसको सुन लेना, है ना। नोट्स में से फोटो हटा दूंगा मैं, नोट्स में ये प्रॉपर आएगा आपको। हर क्लास के बाद जो आपको पीडीएफ मिलती है वो आज भी मिलेगी और उसमें से ये सब हट जाएगा, है ना। तो रेशो की दुनिया में जैसे कहा कि भैया 25% की छूट दी गई, 25% का डिस्काउंट दिया गया, तो 25% का मतलब होता है 1/4। याद रखना, जब डिस्काउंट की दुनिया में आप परसेंटेज का यूज करेंगे तो जो नीचे होता है वो मार्क्ड प्राइस होता है, जो नीचे होता है वो अंकित मूल्य होता है, ठीक है। और ऊपर इस पर दी जाने वाली छूट, इस पर दिया जाने वाला डिस्काउंट जो हमेशा माइनस होगा। तो मैं आपसे पूछूंगा कि मार्क्ड प्राइस यानी अंकित मूल्य और विक्रय मूल्य यानी सेलिंग प्राइस का रेशो बताइए। तो आप कहोगे सर हम 4 पर 1 का डिस्काउंट दे रहे हैं, 4 पर 1 का डिस्काउंट दे रहे हैं, यानी रेशो क्या बनेगा? रेशो बनेगा 4:3। आया इतना समझ में? 4 पर 1 का डिस्काउंट, तो 4 में 1 गया, आंसर आ गया आपका, रेशो आ गया 4:3, यानी 4 रुपए की चीज थी, डिस्काउंट के बाद वो कितने की हो गई? 3 की हो गई। तो डिस्काउंट की दुनिया में अगर आपने परसेंटेज यूज करा तो जो नीचे आएगा वो अंकित मूल्य कहलाएगा, मार्क्ड प्राइस कहलाएगा, और उस पर आप 1 रुपए 2 रुपए जो भी होगा उस पर डिस्काउंट हो जाएगा। आ गया समझ में? सवाल पर चलते हैं वापस। 25% का डिस्काउंट दिया, 25% का डिस्काउंट दिया का मतलब हुआ मार्क्ड प्राइस सेलिंग प्राइस, 4 पर 1 का डिस्काउंट, 4 से चीज कितने की गई? 3 की। अब मुझे यह बताओ कि बेचा है इतने में, यानी ये विक्रय मूल्य है, तो 24,750 अगर विक्रय मूल्य है, सेलिंग प्राइस है, तो मैं भाग 3 का दूंगा, और मुझसे ठीक है, इस पे गुणा करूंगा मैं चार का, तो सोचो चार का गुणा करने पे मुझे क्या मिलेगा, अंकित मूल्य मिलेगा। अभी हल करने की जल्दी मत करो, आगे पढ़ो, समझ गए। विक्रय मूल्य है, विक्रय मूल्य का भाग देंगे, अंकित मूल्य पूछा है, अंकित मूल्य का गुणा करेंगे। अनुपात का हमने सिंपल सा प्रयोग किया यहां पर। अब आगे सुनिए, क्रय मूल्य अंकित मूल्य का साठ परसेंट है। आप मुझे बताइए कि चार का गुणा करेंगे तो इससे मुझे क्या मिलेगा, इससे मुझे अंकित मूल्य मिलेगा। बोल रहे हैं क्रय मूल्य अंकित मूल्य का साठ परसेंट है। अगर मैं अंकित मूल्य का साठ परसेंट निकाल देता हूं तो मुझे क्या मिल जाएगा, क्रय मूल्य मिल जाएगा, कॉस्ट प्राइस मिल जाएगा। इससे मुझे अंकित मूल्य पता चलेगा और क्रय मूल्य अंकित मूल्य का साठ परसेंट है। अगर मैं इसका साठ परसेंट निकाल देता हूं तो साठ परसेंट निकालने पर मुझे क्या मिल जाएगा, मुझे मिल जाएगा क्रय मूल्य। तो अब भाई इसको हम सॉल्व करेंगे, है ना। तो देखो तीन से ये कैंसिल हो गया बीस बार, ठीक है। अब मैं इसके आगे आपको कहता हूं कि डिजिटल सम लगा के देख लो, अगर मामला जम जाए तो लग जाएगा डिजिटल सम, है ना। नीचे तीन था तो हमने तीन को हटा दिया क्योंकि ये तकलीफ देता है। अब डिजिटल सम की दुनिया में प्रयोग करते हैं अपन, है ना। तो देखो चार का दुगना कितना हो गया, आठ। यहां पे आ जाओ तो सात और दो नौ, पांच और चार नौ, यानी नौ। नौ का गुणा किसी से भी करोगे नौ ही आएगा। ऐसा ऑप्शन ढूंढिए जिसका डिजिटल सम क्या हो, नौ हो, है ना भाई। तो नौ गया पांच और एक छह नहीं हो सकता, नौ गया छह और एक सात नहीं हो सकता, नौ गया सात और एक आठ नहीं हो सकता, नौ गया आठ और एक नौ बिल्कुल हो सकता है। तो बधाई आपको, डी इसका आंसर है। This is the power of digital sum, है ना। यह है डिजिटल सम की ताकत कि आगे सॉल्व करना ही नहीं पड़ा भाई। वैसे भी सात और दो नौ, पांच और चार नौ, नौ का गुणा किसी से भी करोगे नौ ही आएगा। ऐसा ऑप्शन ढूंढिए जिसमें नौ बचे, और ऐसा केवल डी ऑप्शन है, ठीक है। नहीं समझ में आया तो अधिक जानकारी के लिए इस क्लास के खत्म होते ही यूट्यूब पर जाएं, digital sum by Aditya Patel नामक वीडियो सर्च करें, दो घंटे का समय निकाल के इन जादुई वीडियो को देखें और आप उस रहस्य को जानें जिससे कैलकुलेशन बहुत आसान बनाया जाता है। और आजकल ये खूब चल रहा है, ये आना ही चाहिए आपको, इसलिए इन वीडियोस को देखिए, ठीक है। हाँ, डिवाइड में तीन हो तो उसके लिए भी डिजिटल सम वाली क्लास देखो। सब यहां बताएंगे तो वहां क्या देखोगे फिर तुम, समझ गए भाई। हल मत करो, इससे अंकित मूल्य मिलेगा, उसका साठ परसेंट निकालोगे तो क्रय मूल्य मिलेगा। सॉल्व करा, डिजिटल सम नौ है, नौ आंसर है। नहीं आता डिजिटल सम, नॉर्मल तरीके से सॉल्व करो, आंसर सेम आएगा। तीसरा सवाल आप सबके सामने, पढ़िए इसको बड़े ही प्रेम पूर्वक। हम्म, अच्छा, एमपी पुलिस के समय देख लिया था, ठीक है।
हाँ जी, एक डीलर एक वस्तु को अंकित मूल्य पर 18% की छूट देकर इतने में बेचता है। अंकित मूल्य पर बेचता तो उसे 25% का लाभ होता। देखो फिर बारी बारी से चलेंगे, दो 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 तीर मार रहे हैं, पहले एक एक झेलेंगे अपन, है ना। 18% का Discount, तो देखो 18% को भिन्न में बदलने से बेटर है कि आप डायरेक्ट करो। अब ये चीज आपके दिमाग में ही हो सकती है कि 100 में से अगर 18% का Discount दिया तो किसी भी चीज को कितने में बेचोगे, 82 में। Discount देकर इतने में बेचा है, यानी 123 रुपए में बेचा है Discount देकर, यानी ये 82% है, तो 100% कितना। और काटापीटी मत करो, पहले ये बताओ कि इससे क्या मिलेगा। अगर ये 82% है तो 100% कितना, इससे आपको मिलेगा मार्क्ड प्राइस, इससे आपको मिलेगा अंकित मूल्य, है ना, यानी जो पहले प्राइस सेट था। अगर अंकित मूल्य पर बेचता तो 25% का लाभ होता, यानी इसको हल करने पर जो भी मिलेगा उसके अंदर 25% का लाभ शामिल है, यानी ये अपने आप में 125% है। अगर ये इसके अंदर 25% का लाभ शामिल है तो ये 125% है, तो 100% कितना। ऐसा करने से एक बार में आंसर आ जाएगा आपका। समझ आया या नहीं आया? ठीक है भाई, क्लियर। अगर ये बयासी परसेंट है, क्योंकि 18% का Discount दिया, बयासी है तो 100% कितना, लेकिन जो मूल्य मुझे मिलेगा उसके अंदर 25% का लाभ शामिल है, मतलब वो अपने आप में कितना है, ये अपने आप में 125% होगा, तो 100% कितना। तो इसको सॉल्व कर लेते हैं। देखो 25 से कटेगा 4 बार, 25 से कटेगा 5 बार, ओके। और मैं कहता हूं यहां पे कि डिजिटल सम लगा लें क्या, है ना, डिजिटल सम लगा लेते हैं तो मामला फिर इजी हो जाएगा। तो 3 2 5 और 1 हो गया 6, 6 का गुणा 4 में करा 24, 24 का मतलब भी कितना आ गया 6, तो ऊपर आ गया आपका 6, 8 और 2 10 मतलब 1, और यहां आ गया 5, 5 आने पे हमेशा आप 2 का गुणा और 2 का भाग करते हैं, 6 दूनी 12, 12 मतलब हो गया 3। तो ऐसा ऑप्शन ढूंढिए जिसका डिजिटल सम कितना हो, जिसका डिजिटल सम 3 हो। 4 2 6 और 1 7 नहीं हो सकता, 5 6 और 1 7 नहीं हो सकता, 5 2 7 और 1 8 नहीं हो सकता, 2 और 1 3 बिल्कुल हो सकता है। तो सी आपका आंसर है। ठीक है भाई, तो आपने इस सवाल को भी डिजिटल दुनिया से उड़ाया, डिजिटल सम। समझ आया है ना? तीन आया है डिजिटल सम, तो तीन है, दो और एक तीन, तीन आपके प्रश्न का आंसर है, मतलब 120 आंसर है। वेरी गुड। एलपी का बैच स्टार्ट हो चुका है विनर्स के एप्लीकेशन पर एक तारीख से। हम्म, ठीक है, चलिए सवाल नंबर चार। एक दुकानदार अपना माल 18% की छूट देकर बेचता है, फिर भी 30% का लाभ कमाता है। 12% की छूट देकर बेचता तो कितने का लाभ कमाता? मैं आपको इसकी एक बहुत बढ़िया ट्रिक बताता हूं, और ये ट्रिक आपको कई जगह लगेगी, है ना। और ये ट्रिक देखने के बाद आप कहोगे कि गजब है, इसको लोग बहुत लंबी मेथड से बताते हैं, और मैंने बहुत रिसर्च करके एक खोज करी है। Discount हमेशा नीचे रखिए, Profit हमेशा ऊपर रखिए। और अगर आप maths फाउंडेशन में इस चैप्टर को पढ़ेंगे तो उसमें मैंने इसको भी समझाया कि ऐसा क्यों, पर अभी क्यों का बताने में ही 15-20 मिनट लग जाएंगे। तो अभी सीधा आप, सीधा क्या है, आप फल खाइए, मतलब जो है वो लीजिए, कहां से आया उसकी चिंता मत करिए। तो Discount हमेशा नीचे, Profit हमेशा ऊपर, और बस इतना सा करके आप इस सवाल को चंद सेकंड्स में उड़ा सकते हो। पर संख्याएं थोड़ी ऐसी दी हैं कि आपको कैलकुलेशन करवा देगी, नहीं तो बहुत आसान सवाल है ये वाला। हाँ, आईटीआई नहीं है तो मुकेश आप एनटीपीसी या ग्रुप डी का फॉर्म भर पाएंगे, ठीक है। चलो भाई, अब देखो 18% की छूट दी तो 100 में से 18 गया, तो Discount नीचे रखना है, तो 30% का लाभ होगा, यानी 100 में जुड़ेगा। अगर 12 12% की छूट दें, सॉरी 18% यानी 82, अगर 12% की छूट दें यानी 88, तो कितने का लाभ होगा? बस इसको सॉल्व करना है। फिर से मैं बता रहा हूं, 18% की छूट दी तो 30% का लाभ, अगर 12% की छूट दें तो कितने का लाभ? और लाभ हमेशा 100 के ऊपर ही आता है, तो या तो आप हल करके आखिरी में 100 में से घटा लें, और नहीं तो डायरेक्ट 100 प्लस एक्स लिख लें। मैं जनरली यहां पे एक्स लिखना या कुछ भी लिख लो, क्योंकि पता है कि आंसर 100 से ज्यादा ही आएगा, आखिरी में 100 से घटा लेंगे।
इसको अब सॉल्व करो। यहां डिजिटल सम नहीं लगेगा, जहां ऐसा आ जाता है ना दशमलव के दो स्थान तक, क्योंकि डिजिटल सम तो भाई अनंत तक जाएगा और इन्होंने तो दशमलव के दो अंक के बाद रोक दिया, तो यहां डिजिटल सम नहीं लगा पाओगे। चलो सॉल्व करो। तो आप क्या करोगे, दो से ये कैंसिल होगा इकतालीस बार 41, दो से ये कैंसिल हो जाएगा आपका कितनी बार, पैंसठ बार, ये इधर आ जाएगा। तो पैंसठ गुणा 88 divided by 41 is equal to x या 100 प्लस एक्स। और कैलकुलेशन बड़ा ही तगड़ा दे दिया है इन्होंने आप लोगों को, है ना। तो पैंसठ और अट्ठासी का गुणा करते हैं, या फिर एक काम कर सकते हैं कि इससे ज्यादा इजी कैलकुलेशन बनाने के लिए अगर हम 130 की जगह अगर इसको काटा होता तो थोड़ा और ठीक हो जाता। इसको दो से उड़ाया तो इसको भी दो से उड़ा दो, ये इधर आ गया, तो ये हो गया 130, 44 और 41। बात वही है, 130 का गुणा करना ज्यादा आसान है, तो जीरो आ गया, है ना। तेरह इंटू चार बावन, कैरी पांच, बावन में पांच जोड़ दिया तो कितना आ गया संतावन, फिफ्टी सेवन, और भाग देना है 41 का। अब 41 का भाग देंगे, ठीक है, पहले आपने एक बार दिया, 41 गया तो सात में से एक गया, पांच में से चार गया और यहां पे दो आ गया। अब 41 का पहाड़ा कितनी बार ले पाओगे, तो आप 41 का पहाड़ा तीन बार ले पाओगे, है ना, चार बार लोगे तो ज्यादा हो जाएगा। 41 का तीन गुना तो चार तिया बारह और तीन यानी 123, है ना। अगर ये तिरसठ होता, एक सौ बासठ में से 123 गया तो आपके पास उनचालीस बचा, यानी 390 बचा, है ना। अब यहां पे आपने क्या करा, 41 का पहाड़ा लिया, कितनी बार ले सकते हो भाई, नौ बार, नौ एकम नौ एकम नौ, ठीक है, और नौ इंटू चार छत्तीस, तो आप नौ बार पहाड़ा ले पाएंगे। तो मुझे पता चल गया कि एक सौ उनचालीस दशमलव कुछ कुछ में इसका आंसर आएगा। अगर मैं 5720 में 41 का भाग देता हूं तो एक सौ उनचालीस दशमलव समथिंग समथिंग में आंसर आएगा। यानी अब ये देखो कि ये 100 से कितना ज्यादा है, तो ये 100 से 39 पॉइंट समथिंग समथिंग ज्यादा है, यानी डी आपका आंसर आएगा। ट्रिक हमारी बहुत अच्छी है, पर उन्होंने यहां जो कैलकुलेशन दे दिया इसने हमारा समय ले लिया, ठीक है। आंसर आएगा 139 पॉइंट समथिंग समथिंग, Profit है तो 100 से ज्यादा आएगा ही, 100 से कितना ज्यादा है 39 पॉइंट समथिंग, मतलब आपका आंसर क्या आ जाएगा डी, ठीक है। अगर दशमलव के बाद कभी अंक ज्यादा हो तो जितना जरूरी उतना भाग दे दो, जरूरी नहीं कि भाई तुम्हें फाइव वन भी निकालना है। जब 39 से ही काम हो रहा है, क्योंकि 39 एक ही ऑप्शन में, तो आगे क्यों हल करना है ना, तो आगे हल करने की जरूरत नहीं है, इतने पे ही काम चल सकता है, आंसर आ जाएगा आपका। बताओ कोई दिक्कत परेशानी?
चलो आया समझ में? Discount हमेशा नीचे, Profit हमेशा ऊपर। आप इस ट्रिक का यूज करिए और अभी आगे कुछ और सवाल आएंगे जिसमें मैं आपको यही अप्लाई करके बताऊंगा, मजा आएगा आपको। अगला क्वेश्चन, एक स्मार्ट टीवी को सोलह सत्रह जीरो जीरो में खरीदा, इसका मूल्य थर्टी परसेंट अधिक अंकित किया और उस पर बीस परसेंट का Discount दिया, बिक्री का लाभ क्या है? ये सारे आंसर परसेंटेज में है, ये लिखा हुआ है, एग्जाम में आएगा नहीं, मैं आपको बस आपकी समझ के लिए बता रहा हूं। अब आपको एक बहुत कमाल की बात बताता हूं। maths में ऐसे कई प्रश्न और कई चैप्टर्स हैं जहां पे इस प्रकार का भी तय करना बहुत जरूरी है कि कहां पे रुपए का यूज करना है, कहां नहीं करना है। जब भाई तुमने प्रश्न परसेंटेज में पूछा है तो हम रुपए का क्या करें, बिना रुपए का यूज करे आप इसका आंसर दे सकते हो। मैं बता रहा हूं आपको। आप जानते हैं कि क्रय मूल्य हमेशा हंड्रेड परसेंट होता है, आपने उसका प्राइस तीस परसेंट ज्यादा अंकित कर दिया, यानी आपने उसका प्राइस कितना कर दिया, एक सौ तीस परसेंट कर दिया, और इस पर बीस परसेंट का Discount दे दिया, तो एक सौ तीस का बीस परसेंट कितना होता है, छब्बीस। छब्बीस गया तो कितना बचा, एक सौ चार, है ना। मुझे बताइए, हर चीज सौ परसेंट होती है, पहले आपने उसका प्राइस थर्टी परसेंट बढ़ाया यानी एक सौ तीस कर दिया, फिर उस पर बीस परसेंट का Discount दिया, तेरह दूनी छब्बीस, तो वो चीज कितने की हो गई, एक सौ चार की। तो जो सौ की चीज थी वो कितने की हो गई, एक सौ चार की, यानी आपने कितना लाभ कमाया, चार परसेंट। तो जब रुपए की जरूरत ही नहीं है तो क्यों यूज करना? आपने रुपए में कुछ पूछा ही नहीं तो हम रुपए का यूज करेंगे ही नहीं। रुपए का यूज करके भी आंसर दे सकते हो, पर जरूरत ही नहीं है तो क्यों यूज करना? जब काम सीधा सीधा हो रहा है तो काहे परेशान होना, ठीक है। चलो अगला सवाल, ये बहुत दमदार सवाल है भाई, बहुत बढ़िया सवाल है। ये सवाल आपको तभी समझ में आएगा जब आपने बेसिक, और बेसिक कहीं दूर नहीं जाना है, जो मैंने आपको आज ये ये बेसिक समझाया ना, अगर आपने इतना अच्छे से समझ लिया होता तो आपसे ये वाला जो सवाल है बढ़िया समझ में आएगा आपको। एक बार या दो बार सवाल को पढ़िए, बाकी फिर मैं आपको समझा रहा हूं। हाँ, पढ़ने का खेल है भाई, ध्यान से पढ़ोगे तो मजा आएगा। हम्म राम राम भाई, राम राम। पढ़ लिया? किसी वस्तु का विक्रय मूल्य इस पर प्रदान की गई छूट के तीन गुने के बराबर है। देखो भाई, जहां विक्रय मूल्य और ये आया छूट आया, मतलब दो चीजें हैं। पहला है सेलिंग प्राइस, और आपके लिए मैं आखिरी बार हिंदी में लिख रहा हूं, अब इसके आगे केवल हम इंग्लिश में ही लिखेंगे, मार्क्ड प्राइस यानी अंकित मूल्य। ठीक है, इन्होंने कहा कि जो Discount है उससे तीन गुना विक्रय मूल्य। ध्यान से समझना और जो मैं बोल रहा हूं उस पर ध्यान देना, है ना। विक्रय मूल्य Discount का तीन गुना है। मुझे पता है कि यहां जो भी आएगा और यहां जो भी आएगा इनके बीच का अंतर Discount कहलाता है। माना Discount एक है तो विक्रय मूल्य उसका तीन गुना है। पढ़ो लाइन, विक्रय मूल्य Discount का तीन गुना है। अब अगर ये तीन है और एक का Discount दिया, मतलब अंकित मूल्य चार रहा होगा, चार में तीन हो गया, एक का Discount, और विक्रय मूल्य Discount का कितना है भैया, तीन गुना है, तो सारा मामला सही है। ओके डन, आगे चलो। छूट का प्रतिशत लाभ के प्रतिशत के बराबर है, यानी आपने जितने का Discount दिया उतने का ही Profit भी हुआ है। तो मुझे एक बात बताओ, मैं आपसे पूछूं कि बताओ यहां पे कितने परसेंट का Discount दिया, तो आप कहोगे सर हमने एक का Discount दिया है चार पर, तो इसे क्या कहा जाएगा? इसे कहा जाएगा कि हमने 25% का Discount दिया। अगर 25% का Discount दिया तो ये महाशय ये कह रहे हैं कि Profit भी यहां पे 25% का ही है। क्या बोल रहे हैं? छूट का प्रतिशत लाभ प्रतिशत के बराबर है, यानी जितने परसेंट का तुम Discount दे रहे हो उतने का ही Profit हुआ है। अगर Discount 25% का है तो Profit भी कितने परसेंट का है? 25% का है। सवाल में दम है, है आसान, लेकिन शब्दों पर ध्यान देंगे तो आसान लगेगा, नहीं तो आप गिर ही पड़ोगे इसको पढ़ पढ़ के। छूट और क्रय मूल्य का अनुपात बताइए, है ना, प्रदान की गई छूट और क्रय मूल्य का अनुपात बताइए। तो भाई हम पहले तो यह पता लगाएं कि यहां पे क्रय मूल्य क्या है, है ना, यहां पे Discount क्या है, पहले तो वो पता लगाते हैं। ठीक है, यहां तक सब सही है। अब मुझे बताओ 25% का Discount मिला है ना, और यहां पे एक है Discount और एक है कॉस्ट प्राइस, आपसे पूछा है क्रय मूल्य। तो मुझे पता है कि Discount तो एक का है, है ना, हमने तीन रुपए में कोई चीज बेची है और 25% का लाभ कमाया है, यानी ये 125% है, तो 100% कितना?
ध्यान से सुनना, तीन रुपए में बेचा है और लाभ भी 25 परसेंट का है, यानी अगर ये 125 परसेंट है तो 100 परसेंट कितना। तो भाई एक काम करो, इसको हम डायरेक्ट पांच चार बटे पांच भी लिख सकते थे, ये पांच बार कटेगा, ये चार बार कटेगा, पांच इधर आ जाएगा तो पांच बन जाएगा, चार तिया बारह हो जाएगा, तो आपके प्रश्न का आंसर क्या आ जाएगा, पांच बारह, फाइव रेशो ट्वेल्व, पांच अनुपात बारह। ठीक है, एनटीपीसी का, ग्रुप डी का और जीडी का लगभग लेवल सेम होता है। अभी मैं आपको जीडी के भी कुछ सवाल कराऊंगा, आप कहोगे सर ये जीडी का है कि सीजीएल मेंस का है। मैंने कई बार देखा है मेंस में सीजीएल में सवाल आसान आते हैं, जीडी में भयंकर खतरनाक आते हैं। एक दो सवाल मैंने आज डलवाए हैं, टीम को बोला है कि यार ऐसे सवाल डालो जीडी के, तो अभी आएंगे आप देखना, आप बोलोगे ये जीडी का सवाल है, ये तो मार ही डालेंगे हमको। ठीक है, समझ आ गया। Discount 25 परसेंट का है तो Profit भी 25 परसेंट का है, तो तीन रुपए के अंदर 25 परसेंट का Profit शामिल है, यानी 125 परसेंट है तो 100 परसेंट कितना। ये पांच इधर आ गया, चार तिया बारह, आंसर आ गया पांच बारह। किसी देवी या सज्जन को कोई तकलीफ हो तो बताओ। UP Police के लिए तो बिल्कुल काम का है, कोई तकलीफ ही नहीं है। ठीक है, चलिए बढ़िया है, आ जाओ आगे। एक और जलेबी की तरह सीधा साधा प्रश्न हम करवाते हैं आपको। अंकित मूल्य का दो बटे पांच भाग विक्रय मूल्य के पांच बटे आठ भाग के बराबर है, छूट प्रतिशत बताइए। वैसे ये काफी आसान है। <laughs> देखो, अंकित मूल्य को इंग्लिश में कहते हैं मार्क्ड प्राइस। अंकित मूल्य का दो बटे पांच विक्रय मूल्य के पांच बटे आठ के बराबर है। अंकित मूल्य का दो बटे पांच विक्रय मूल्य के पांच बटे आठ के बराबर है। तो भाई इसको अंकित मूल्य को यहीं रहने दो, सेलिंग प्राइस विक्रय मूल्य को इधर ले आओ, पांच और पांच हो जाएगा पच्चीस, आठ दूनी हो जाएगा सोलह। तो इन पंक्तियों से कवि का तात्पर्य क्या है? कवि ये कह रहे हैं कि पच्चीस रुपए की चीज को तुम सोलह में बेच रहे हो, पच्चीस की चीज को सोलह में बेचा यानी नौ रुपए का Discount दिया अंकित मूल्य पर, मल्टीप्लाई बाय सौ, पच्चीस से कैंसिल हुआ चार बार, यानी यहां पे छत्तीस प्रतिशत की छूट दी गई है। ये आपका आंसर है। आया समझ में?
ठीक है, पांच और पांच पच्चीस, आठ दूनी सोलह, पच्चीस की चीज सोलह में बेची, नौ का Discount दिया। Discount हमेशा अंकित मूल्य पर देते हैं, अंकित मूल्य नीचे छत्तीस प्रतिशत की छूट दी गई है। चलिए अगला सवाल। <laughs> ओके, सपना जी कह रही है सर चाय पी लीजिए। सपना जी हमने चाय, कॉफी, दूध सब बंद कर दिया है, no milk products, only green tea. Very good. अच्छा, बारह संतरों का क्रय मूल्य नौ संतरों के विक्रय मूल्य के बराबर है। बारह संतरों का क्रय मूल्य नौ संतरों के विक्रय मूल्य के बराबर है। ओके, दस संतरों पर प्रदान की गई छूट, इसको मैं यहां लिख लेता हूं, दस संतरों पर प्रदान की गई छूट पांच संतरों पर प्रदान किए गए Profit के बराबर है। मैंने जो लिखा है वही का वही आसान भाषा में लिख दिया। इन दोनों लिखने के तरीके में कोई दिक्कत हो तो बताओ, फिर मैं हल करके बताऊं। ठीक है, हम्म <laughs> क्लियर। बारह का क्रय मूल्य नौ के विक्रय मूल्य के बराबर है, दस संतरों का Discount पांच के Profit के बराबर है। इससे आपके हाथ में बहुत सारे राज लगने वाले हैं। कॉस्ट प्राइस के नीचे सेलिंग प्राइस को ले आओ, तीन से कटेगा तीन बार, तीन से कटेगा चार बार। ओके भाई, ये Discount है, इसके नीचे Profit ले आओ, किसी को कहीं भी लिख दो फर्क नहीं पड़ता। पांच और दस है तो पांच एकम पांच, पांच दूनी दस। तो हमारे हाथ में दो बहुत काम की चीज लग चुकी है। ठीक है, अब आपसे बोला है Discount बताइए, तो अब भैया तीसरे हीरो की एंट्री कराते हैं। अगर कॉस्ट प्राइस आ गया, सेलिंग प्राइस आ गया, तो मार्क्ड प्राइस भी तो आएगा, है ना। अब मुझे सिर्फ एक बात बताओ, Profit कितने का है यहां पे? Profit दो का है, और Profit हमेशा किनके बीच की बात होती है? लाभ या हानि हमेशा किनके बीच की बात होती है? क्रय मूल्य और विक्रय मूल्य के बीच की।
तो यहां पे Profit कितने का है? यहां पे Profit एक का है, होना चाहिए दो का, तो दोनों को डबल कर देते हैं। तीन का दुगना छह, चार का दुगना आठ। छह रुपए की चीज को आठ में बेचोगे तो दो रुपए का लाभ होगा। ये खुश, क्योंकि ये क्या बोल रहा है सर, Profit दो का होना चाहिए, तो हमने दोनों को डबल कर दिया, छह की चीज आठ में हो गई, सही है। Discount एक का होना चाहिए, तो आठ कब होगा? जब नौ होगा। नौ पर आठ होगा तभी तो एक का Discount होगा मेरे भाई। Discount एक का होना चाहिए, Profit दो का होना चाहिए। तो देखो अगर आठ और नौ होगा तो एक का Discount, छह और आठ होगा तो दो का Profit, सब सही है। तो एक का Discount दिया गया है मार्क्ड प्राइस पे यानी नौ पर, मल्टीप्लाई बाय सौ, तो आपका जवाब क्या आएगा? ग्यारह ग्यारह, ग्यारह दशमलव ग्यारह प्रतिशत का Discount छूट यहां पे दिया गया है, ये आंसर है। क्लियर? कोनो दिक्कत परेशानी? अरे तैंतीस तैंतीस नहीं होगा, ग्यारह ग्यारह होगा। एक बार मैं पूरी कहानी आपको फिर से सुना के बताता हूं। हम्म क्रय मूल्य अगर तीन है तो विक्रय मूल्य चार है, लेकिन लाभ एक का ही हो रहा है, जबकि बोल रहे हैं लाभ दो का होना चाहिए। तो एक काम करते दोनों को डबल कर देते हैं, तीन का डबल छह, चार का डबल आठ, तो लाभ आ गया दो का, ठीक है। पर Discount भी एक का होना चाहिए, तो Discount एक का कब होगा? जब विक्रय अंकित मूल्य नौ का होगा। नौ पर एक दोगे तभी तो आठ होगा, यानी एक रुपए का Discount नौ पर दिया गया है। आंसर आ जाएगा आपका ग्यारह ग्यारह, इलेवन पॉइंट इलेवन। उम्मीद है आप समझ पाए होंगे। चलिए सवाल नंबर नौ पर चलते हैं। अगला सवाल बड़े ही प्रेम पूर्वक देखते हैं। एक दुकानदार अपने ग्राहकों को 20% की छूट देकर 25% का लाभ अर्जित करता है, उसका अंकित मूल्य क्या होगा जिस पर विक्रय मूल्य 600 होगा? आपको याद हो तो मैंने थोड़ी देर पहले आपसे कहा था कि ये जो एक ट्रिक है, कौन सी वाली, ये ये बहुत काम की है, इसको मैं बहुत सारे प्रश्नों में यूज करता हूं। अब आपको इस सवाल में उस ट्रिक को लगा के बताता हूं। देखो, मैंने आपसे कहा कि Discount हमेशा नीचे रखिए, Profit हमेशा ऊपर रखिए।
अब एक्चुअल में क्या होता है कि यहां पे क्रय मूल्य होता है और अगर आप Profit बटे Discount कर दो तो इधर आंसर अंकित मूल्य में आ जाता है, है ना। अगर क्रय मूल्य में Profit बटे Discount कर दो तो आंसर किस में आ जाता है, अंकित मूल्य में आ जाता है। कुछ नहीं करना है भाई। क्रय मूल्य कितने का है, 600 का है, तो क्रय मूल्य हो गया 600 का। कितने का Discount दिया, 20% का Discount दिया, तो 20% का Discount यानी 80। कितने का फायदा हुआ, 25 का, तो फायदा हुआ है 25 का यानी 125। सॉल्व कर लो, ठीक है। तो आपने यहां पे क्या करा, आप यहां पे चलो जीरो से जीरो हो गया, चार से उड़ा दिया दो बार, चार से उड़ा दिया आपने 15 बार। अब आप चाहें तो डिजिटल सम लगा लें, नहीं तो डायरेक्ट गुणा कर लें, है ना। तो मैं डिजिटल सम भी नहीं लगाऊंगा और गुणा भी नहीं करूंगा। मुझे पता है कि 15 और 125 का गुणा करके अगर मैं दो का भाग दूंगा, आंसर चाहे जो आए आंसर दशमलव में आएगा, और दशमलव वाला एक ही ऑप्शन है, तो काहे मेहनत करना, ये आंसर आ जाएगा। समझे? अरे नीचे दो है तो आंसर दशमलव में आएगा, क्योंकि दो से दोनों कटेंगे नहीं, कटेंगे नहीं तो आंसर दशमलव में जाएगा, दशमलव वाला एक ही ऑप्शन है। नहीं तो 15 और 125 का गुणा करके दो का भाग दे दो, अदरवाइज डिजिटल सम लगा लो। तो ये एक बहुत काम आने वाली चीज है, आप इसको अच्छे से नोट कर लेना, ये आपके कई सारे कठिन कठिन प्रश्नों को सेकंड्स में उड़ाने में मदद करेगा। चलिए आगे लेकर चलते हैं हम आपको। एक कार के अंकित मूल्य पर दी गई 12%, 18%, 25% की छूट का एकल समतुल्य क्या है? आपको अगर याद हो तो मैंने आज की क्लास की शुरुआत में ही आपको सिखाया था। क्या सिखाया था? कि क्रमिक छूट है और क्रमिक छूट को एकल छूट में कैसे बदला जाए। तो अब हम उसको करेंगे सॉल्व, है ना। मैंने आपको दोनों चीजें बताई थी कि किसको क्या कहते हैं, कैसे वो आता है, वो सब मैंने आपको बताया। नहीं फिर भी समझ में आया हो तो अभी प्रश्न से आपको बढ़िया समझ में आ जाएगा। इस सवाल को देखिए, हम्म ठीक है। एक कार के अंकित मूल्य पर दी गई 12%, 18%, 25% की छूट, मतलब वो ऐसा बोल रहे हैं कि पहले 12% की छूट दो, फिर 18% की छूट दो, फिर 25% की छूट दो। ये तीनों किसके बराबर हैं? अगर मुझे इकट्ठा Discount देना हो तो मैं क्या दूं? तीनों अलग अलग ना देकर अगर मैं एक ही Discount देना चाहता हूं तो मैं क्या दूं, ये आपसे बोला है। तो सुनिएगा बात ध्यान से।
आप कभी भी ऐसे सवालों में पहले तो सौ रुपए का यूज करें। बारह का डिस्काउंट देने का मतलब है 88 अपॉन हंड्रेड। अट्ठारह का डिस्काउंट देने का मतलब है सौ में से अट्ठारह गया बयासी बटे सौ। पच्चीस परसेंट का डिस्काउंट देने का मतलब है सेवेंटी फाइव अपॉन हंड्रेड। और जब ये तीनों डिस्काउंट दे दोगे तो आपको पता चल जाएगा कि वो चीज कितने में गई। फिर इन दोनों का अंतर निकालोगे, इन दोनों का डिफरेंस निकालोगे तो पता चलेगा कितने का डिस्काउंट दिया। भाई सौ रुपए पर तीनों डिस्काउंट देने के बाद चीज कितने की हो गई वो यहां आएगी। मान लो कि सौ रुपए की चीज थी वो नब्बे की हो गई, तो आप क्या कहोगे, सर दस रुपए का डिस्काउंट मिल गया, है ना। तो जो भी आंसर आएगा आखिरी में उसको सौ में से आपको क्या करना पड़ेगा, घटाना पड़ेगा। ठीक है भाई, अब मैं आपसे क्या कहता हूं इस बात को सुनना। पहला तरीका तो यही है, और दूसरा बढ़िया तरीका बताऊं मैं आपको, डिजिटल सम लगा लो। क्या लगा लो? डिजिटल सम लगा लो। डिजिटल सम इतना यूज करेंगे कि आप भी बोलोगे यार ये तो गजब की चीज है। ठीक है, अब हम क्या लगाएंगे, डिजिटल सम लगाएंगे। तो देवियों और सज्जनों, अब डिजिटल सम के लिए तैयार हो जाओ। पहले इसको सॉल्व करो, है ना। तो सौ एक छोड़ो, आठ और आठ कितना हो गया, आठ और आठ सोलह, सोलह मतलब सात, आठ और दो दस, दस मतलब एक, और एक का इस दुनिया में कोई काम नहीं है। सात और पांच बारह, बारह मतलब तीन, सात तिया कितना हो गया इक्कीस। ठीक है, इक्कीस का मतलब कितना आ गया तीन। मतलब जब इस पूरे को सॉल्व करोगे तो यहां पे तीन आएगा, पर तीन तो उसका मूल्य हो जाएगा। मैंने क्या कहा कि सौ रुपए की चीज तीन रुपए की हो गई, तो आप ये बताओ कि सौ में से तीन गया, यानी आपके पास क्या बचा, 97 बचा। 97 का डिजिटल सम क्या होता है, सात। ऐसा ऑप्शन ढूंढिए जिसका डिजिटल सम क्या हो, सात हो। हो जाओ शुरू। देखो भाई, पांच तीन आठ दो दस और आठ अट्ठारह नहीं हो सकता। पांच और चार नौ और दो बारह, नौ और दो ग्यारह नहीं हो सकता, है ना। फिर यहां पे आ गए आप पांच और चार नौ, तो छह और दो कितना हो गया आठ, मुझे तो सात चाहिए, है ना। यहां पे आ गए तो पांच और चार नौ गया, आठ और आठ सोलह, सोलह मतलब सात। तो भाई बधाई हो आपको, डी आपका आंसर है, डी आपका आंसर है पैंतालीस दशमलव आठ आठ। ये सॉल्व हो गया, खत्म। नहीं तो इतना समय लगेगा इस सवाल को हल करने में, क्योंकि पहले तो हल करो, फिर जो आएगा उसको सौ में से घटाओ। तो डिजिटल सम का यही फायदा है, इसलिए मैंने कहा पढ़ लो, फायदे में रहोगे।
क्लियर? डी आपका आंसर आएगा। भाई पहले मैंने इसको सॉल्व करा तो तीन आया, सौ में से तीन गया संतानवे, संतानवे का डिजिटल सम क्या आया सात, और सौ में से क्यों घटाया कि सौ रुपए की चीज तीन की हो गई तो दोनों के बीच का अंतर Discount कहलाएगा, इसलिए मैंने उसको घटाया तो संतानवे का सात आ गया, है ना। और नहीं तो नौ और सात सोलह, सोलह मतलब भी सात, <clears throat> सात एक ही ऑप्शन में, डी आपका आंसर है। और मैंने कोई छेड़छाड़ नहीं करी है, जैसे प्रश्न आए हैं 2023 में सीजीएल मेंस का सवाल है, वही का वही मैंने आपको दिया है, सेम ऑप्शन आए, मतलब डिजिटल सम आपकी हेल्प परीक्षा में करेगा। ठीक, जय श्री राम, मजा आ गया। अगला सवाल देखो, एक दुकानदार अपने माल का अंकित मूल्य पहले 50% अधिक रखता है, फिर उस पर 5%, 10%, 20% का Discount देता है, उसका लाभ प्रतिशत क्या है? आपको इस सवाल को भी मैं डिजिटल सम से उड़ा के बताता हूं, लेकिन एक छोटा सा काम करें, एक बात बताओ, दो सही तीन बटे पांच का मतलब एक्चुअल में पता है क्या होता है? दो दशमलव छह। तीन में पांच का भाग दोगे पॉइंट सिक्स आएगा, तो ये कायदे से क्या है, दो दशमलव छह है भाई, है ना। एक सही दो बटे पांच का मतलब है दो में पांच का भाग दोगे एक दशमलव चार आएगा, तो ये जो दिख रहा है ना ये एक दशमलव चार है। प्रश्न बनाने वाला चाहता था कि तुम डिजिटल सम ना लगा पाओ, लेकिन उसको पता नहीं है कि टक्कर किसके साथ है। हम इसमें भी डिजिटल सम लगाएंगे। अभी देखो आप, तीन बटे पांच का मतलब छह होता है, तो ये आ गया एक दशमलव छह। एक बटे पांच का मतलब क्या हो गया, दो दशमलव दो। क्लियर है मामला? अब हम डिजिटल सम लगा लेंगे, ठीक है। मैंने भिन्न को दशमलव में बदल लिया। अगर तीन आ जाता, चार आ जाता, तीन आ जाता, छह आ जाता, तो फिर इनको भिन्न में से दशमलव बदलना मुश्किल था। वो तो पांच आ गया तो अपने को हिम्मत आ गई कि इसको बदला जा सकता है। अब देखो, पहले नॉर्मल करते हैं। माना कोई चीज सौ रुपए की है, आपने उसका रेट फिफ्टी परसेंट बढ़ाया, यानी आपने उसको एक सौ पचास कर दिया। बोलो हाँ या ना? पढ़ते जाओ आप मेरे साथ में। पहले उसका रेट फिफ्टी परसेंट बढ़ाया, यानी सौ रुपए की चीज को कितना कर दिया, एक सौ पचास कर दिया। अब पांच परसेंट का Discount दिया, पांच परसेंट का Discount दिया यानी पंचानवे। फिर दस परसेंट का Discount दिया तो सौ में से दस गया। फिर बीस परसेंट का Discount दिया यानी अस्सी गया। इसको हल करके हमें पता चलेगा कि वो चीज कितने की हो गई, है ना। अब इन्होंने कहा है कि भैया लाभ का प्रतिशत बताओ, यानी सौ की चीज जितने की भी हो जाएगी मुझे इनका निकालना पड़ेगा अंतर, और अंतर से हमें क्या पता चल जाएगा कि यहां पे लाभ कितने का है। भाई उसने खुद नहीं बोला है लाभ होगा तो हम क्यों चिंता करें, उसने ही बोल दिया लाभ बताओ, मतलब जो भी आएगा वो सौ से ज्यादा ही आएगा। सौ से जितना ज्यादा आएगा, हो सकता है जैसे मैं इसी ऑप्शन को उठा लूं, हो सकता है कि इसको हल करने पे एक सौ दो दशमलव छह आए, तो 100 की चीज तुमने 102.6 में बेची, यानी 2.6% का लाभ हो गया। समझ गए बात? तो उसने खुद बोल दिया कि लाभ है, मतलब मैं श्योर हूं कि यहां जो भी आएगा वो 100 से ज्यादा आएगा। तो आखिरी में मुझे 100 में से घटाना है, यह ध्यान रखना। तो अब वापस से आपके लिए डिजिटल सम पेश करते हैं हम। इसको वापस से हम मजेदार तरीके से डिजिटल सम से उड़ाएंगे। देखो मेरा कॉन्फिडेंस क्यों बढ़ गया, मुझे दिख गया 9। 9 आने पे 9 का गुणा दुनिया में किसी से भी करो, डिजिटल सम 9 ही आएगा। तो इसको सॉल्व करने पे लास्ट में डिजिटल सम क्या आएगा, 9 आएगा। फिर मुझे 100 और 9 का अंतर लेना है, तो मैंने 100 में से 9 घटाया, 100 में से 9 गया तो भैया आया कितना, 91 आया। और 91 का मतलब क्या हो गया, ठीक है, यहां पे सारे Profit है, ये 100 है, 9 है, आपके पास बचा 91, और 91 का मतलब कितना आ गया, 91 का मतलब 1 आ गया। तो हमारा जो डिजिटल सम आएगा वो 1 आएगा। कहीं गड़बड़ कर रहे हैं क्या अपन? सॉरी, 9 का गुणा किसी से भी करेंगे तो 9 ही आएगा, क्योंकि यहां पे 9 है, है ना। और 100 में से 9 गया तो आपका 91 आएगा, यानी 1 आना चाहिए। तो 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 ठीक है, डिजिटल सम तो भाई काम करना चाहिए। फिर एक ही तरीका है अपने पास, एक तरीका फिर दूसरा है, है ना। यहां तक समझ में आ गया सभी को? हाँ, 6 नहीं घटाएंगे, नहीं, जो भी लास्ट में भाई आप सोचो जो भी आंसर आएगा उसमें से आपको 100 तो घटाना ही पड़ेगा ना। जो भी आंसर आएगा उसमें से आप 100 तो घटाओगे। पर अच्छा, एक छोटा सा काम करते हैं अपन, एक छोटा सा काम करते हैं। हमें पता है कि ये जो भी आंसर है ये 100 से ज्यादा है, तो क्यों ना ऐसा करें, हम्म 100 का डिजिटल सम 1, नहीं डिजिटल सम फेल तो नहीं होने देंगे भाई, है ना। अब तो इज्जत की बात है डिजिटल सम की भी और अपनी भी। एक में से 9 घटाओगे तो भी माइनस का 8, नहीं, एक काम करो, एक छोटा सा काम हम करते हैं, दूसरे तरीके से चलते हैं। हमें पता है कि ये लाभ है, है ना, इसके अंदर जो भी आंसर आएगा उसके अंदर 100 जुड़ा हुआ है, है ना, मतलब ये जितने भी ऑप्शन है ये सारे 100 के ऊपर हैं। तो हम सभी ऑप्शंस में क्या करेंगे, जितने भी हमारे पास ऑप्शंस हैं उसमें अगर मैं 100% जोड़ दूंगा तो मुझे आंसर मिल जाएगा। 100% का डिजिटल सम 1 होता है, यानी मैं सभी ऑप्शंस में क्या करूं, 1 जोड़ दूं।
ठीक है, तो ये कितना है, छह और दो आठ, तो आठ में एक जोड़ देंगे तो नौ आ जाएगा। ये कितना है, चार और एक पांच, पांच में एक जोड़ देंगे तो छह आ जाएगा। ये कितना है, छह और एक सात, सात में एक जोड़ देंगे तो आठ आ जाएगा। ये कितना है, दो और दो चार, चार में एक जोड़ देंगे तो पांच आ जाएगा। मुझे आखिरी में नौ चाहिए और नौ केवल एक ही ऑप्शन से आ रहा है, तो आपका करेक्ट आंसर कितना आएगा, एक दो दशमलव छह, टू पॉइंट सिक्स। बिल्कुल ठीक है, टू पॉइंट सिक्स आपका आंसर आ जाएगा। हम्म बाकी जिस तरीके से हम सोच रहे थे एक बार उसको और देखेंगे कि वो क्यों फेल हो रहा है। अगर आपको समझ नहीं आया तो मैं बता देता हूं। हमने कोइंसिडेंटली पहला ऑप्शन लिया था, भाई सोचो जब इस पूरे को हल करोगे तो ये आएगा, ये आएगा एक सौ दो दशमलव छह। फिर आप क्या करोगे, इसमें से सौ घटाओगे, है ना। तो अच्छा यार ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है, चलो आपको इससे भी कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है, हम बेवजह उसमें उलझ गए थे। देखो भूल जाओ जो मैंने बताया, जो पहले हम कर रहे थे वो भी सही था। अपना डिजिटल सम नौ आ रहा है, इसमें से सौ घटाएंगे ना तो सौ का डिजिटल सम एक है यानी आठ। मुझे ऐसा ऑप्शन ढूंढना है जिसका डिजिटल सम आठ हो, छह और दो आठ, तब भी ये सही है। इसका डिजिटल सम आठ है, इसका डिजिटल सम पांच है, इसका डिजिटल सम सात है और इसका डिजिटल सम चार है। हम क्या गलती कर रहे थे भाई, ये बड़ी संख्या है, ये जो भी आएगा सौ से बड़ा आएगा, तो बड़ी संख्या में से आप सौ घटाओगे तभी तो आपको आंसर लाभ में मिलेगा। हम सौ में से नौ घटा रहे थे, हमें नौ में से सौ घटाना है। नौ में से, क्योंकि ये लाभ सहित धनराशि है, सौ घटाएंगे, सौ का डिजिटल सम एक, एक मतलब फाइनल आंसर कितना आएगा आठ, छह और दो आठ, तब भी वो सही है। अब दोनों तरीके से मामला सही है, आपको जो समझ में आया हो ठीक है, लेकिन डिजिटल सम भी लगा है। हम बस सौ को उधर सौ में से नौ घटा रहे थे, सौ में से नौ कब घटता, जब Discount की बात होती, पर यह ऑलरेडी Profit के सहित राशि है, यानी ये सौ से ज्यादा है, तो बड़ी राशि में से सौ घटाएंगे तब तो लाभ पता चलेगा, तो इसलिए सौ, सौ मतलब एक, एक मतलब आठ, छह और दो आठ, तब भी वो सही है। ठीक है, दिक्कत क्या थी कि पिछले वाले में Discount था, ये Discount था कि भाई सौ की चीज तुम्हारी नब्बे की हो गई, तो सौ में से नब्बे घटेगा तो Discount पता चलेगा, इसलिए सौ में से हमने इसको घटाया था। लेकिन इस वाले सवाल में क्या था कि इसके अंदर Profit जुड़ा हुआ था कि भाई सौ की चीज तुम्हारी मान लो एक सौ बीस की हो गई, तो एक सौ बीस रुपए की चीज जो पहले सौ की थी तो कितने का लाभ हुआ, बीस का, इसलिए यहां पे सौ घटेगा, हम सौ में से घटा रहे थे इसलिए हमारा आंसर उल्टा आ रहा था। ठीक है, हम्म ठीक, चलिए आगे लेकर चलते हैं। SSC GD का एक बहुत ही बढ़िया सवाल। अंकित मूल्य पर 10% की छूट के साथ विक्रेता 5% लाभ कमाता है। यदि अंकित मूल्य में 5% की वृद्धि की जाए और 5% की दो छूट दी जाए तो विक्रेता कितना प्रतिशत लाभ कमाएगा? भाई इस सवाल में आपको सब कुछ पता लगाना पड़ेगा, क्रय मूल्य भी, विक्रय मूल्य भी और अंकित मूल्य भी। और इसी सवाल की शायद मैं बात कर रहा था कि है जीडी का, लेकिन सीजीएल मेंस से कम नहीं है, मेंस को टक्कर देगा ये सवाल, देख लेना। हाँ ओके भाई <laughs> चलो उसको देख लेना आप, और नहीं तो पूरा नॉर्मल भी सॉल्व कर लोगे तब भी वो आ जाएगा। पिछला सवाल अगर आपको डिजिटल सम से समझ नहीं आया, इस पूरे को सॉल्व करना, यहां पर आपको पता है क्या मिलेगा, 102.6। 102.6 में से 100 घटा लेना तो आपका लाभ आ जाएगा 2.6। ये बेसिक मेथड हो गई, और डिजिटल सम से ये सब गुणा भाग आपका बच जाएगा। हाँ जी, इज्जत बच गई, सही बात है। मैं ही एक मिनट के लिए टेंशन में आ गया कि यार ऐसा क्यों हो रहा है। अंकित मूल्य पर 10% की छूट दी तो भी 5% का लाभ कमाया। भाई एक काम करो, आपको मैंने थोड़ी देर पहले ही बताया था, डिस्काउंट नीचे Profit ऊपर अंकित मूल्य, है ना। तो 10% की छूट दी, हम एक काम करते हैं, क्रय मूल्य को 100 मानते हैं। अगर आपने 10% का डिस्काउंट दिया तो भी 5% का लाभ कमाया। इसको हल करने पे क्या मिल रहा है वो देख लेते हैं। जीरो से आपका जीरो कैंसिल हो गया, है ना। और इससे हम क्या कर रहे हैं कि अगर मैंने ये 100 मान लिया है ना, तो इससे अंकित मूल्य कितना, तो अंकित मूल्य हो जाएगा आपका 1050/9, और 9 का भाग जाएगा नहीं, 9 एकम, हाँ एक काम करो, इसको आप ऐसे करो, रेशो से 10% की छूट दी, यानी और कितने का लाभ हुआ, 5% का। 10% की छूट का मतलब हुआ 1/10 और 5% लाभ का मतलब हुआ 1/20। हम जो तरीका लगा रहे थे ना, उससे वो भिन्न में चला जाएगा। सॉरी, थोड़ा सा जरा खांसी के कारण आवाज डिस्टर्ब होगी। वो फ्रैक्शन में या दशमलव में चला जाएगा। अगर हम चाहते हैं कि हमारा क्वेश्चन फ्रैक्शन में या डेसिमल में ना जाए तो हम क्या कर सकते हैं, सुनिएगा। आपने 10% की छूट दी, 5% का लाभ हुआ। लाभ का मतलब 20 पर 1 का Profit. 20 रुपए की चीज है, आपने 21 में बेच दी। 10% की छूट यानी 10 में 1 का Discount, 10 रुपए की चीज को आपने 9 में बेचा। इतना बता दो कि ये आपको समझ में आया या नहीं आया, फिर मैं आपको आगे लेकर चलूं। इससे हमें एक बार में तीनों चीजें पता चल जाएंगी कि कौन सी चीज क्या है। ठीक है, पानी पी लें। अरे पानी भी नहीं है आज तो यहाँ स्टूडियो में, उसके लिए भी बाहर जाना पड़ेगा। चलो अभी ठीक है। क्या बोला मैंने, 5% का लाभ और 10% की छूट, 20 पर 1 का Profit यानी 20 की चीज 21 में और 10 में 1 का Discount, 10 की चीज 9 में। इससे क्या फायदा है, 21 यहां है तो 21 यहां लिख लो, 9 यहां है तो 9 यहां लिख लो। ठीक है, ये क्या बनेगा, ये बनेगा आपका 20 इंटू नौ। ये क्या बनेगा, ये बनेगा 21 इंटू नौ, और ये क्या बनेगा, ये बनेगा आपका 21 इंटू दस। क्या सभी में 3 आपको कॉमन दिख रहा है? अगर मैं यहां पे तीन तिया नौ कर दूं, यहां भी तीन तिया नौ कर दूं और यहां तीन इंटू सात कर दूं, तो 20 का 3 गुना 60 हो गया, 21 का 3 गुना 63 हो गया, 7 का 10 गुना 70 हो गया। मुझे तीनों बातें यहां पे समझ में आ गई कि कौन सी चीज क्या है। आपको तीनों चीजें क्लियर हो गई कि क्रय मूल्य क्या है, अंकित मूल्य क्या है, विक्रय मूल्य क्या है। ठीक है, अब आते हैं अगले मुद्दे पर। <clears throat> अच्छा, यहां पे एक चीज मैं बता दूं कि इन्होंने ऑप्शन इतने तगड़े दिए कि डिजिटल सम पहले ही फेल हो जाएगा, मैं आगे आपको बताऊंगा। इन्होंने कहा कि अंकित मूल्य में पहले तो पांच परसेंट की वृद्धि करो। अंकित मूल्य कितना है आपका? सत्तर। पांच परसेंट की वृद्धि करो यानी एक सौ पांच कर दो। फिर उस पर पांच परसेंट की दो छूट दो, फाइव फाइव परसेंट की दो छूट दो, यानी उसको पंचानवे बटे सौ कर दो। पांच परसेंट की छूट यानी पंचानवे बटे सौ। इसको हल करने से हमें पता चलेगा जो भी, तो ये क्या आ जाएगा, ये आ जाएगा उसका विक्रय मूल्य। फिर हम चेक करेंगे कि वो साठ रुपए से कितना ज्यादा है, तो पता चलेगा Profit कितना है। मैं एक बार पूरी बात आपको फिर से समझाता हूं। बीस पर एक का Profit लिया, बीस से इक्कीस, दस पे एक का Discount दिया, दस से नौ, नौ है तो नौ, इक्कीस है तो इक्कीस, सॉल्व किया तो क्रय मूल्य, विक्रय मूल्य और अंकित मूल्य का रेशो मिला। इन्होंने कहा कि अंकित मूल्य को पांच परसेंट बढ़ा दो, अंकित मूल्य में पांच परसेंट की वृद्धि कर दो, तो सत्तर को एक सौ पांच कर दो और उस पर पांच परसेंट की दो छूट दो, पांच परसेंट के दो Discount दो, तो सौ में से पांच गया पंचानवे, सौ में से पांच गया पंचानवे। अब आप ना इसको सॉल्व करो। और अब मैं आपको बताता हूं, इसमें डिजिटल सम फेल है, यूनिट डिजिट फेल है। उन्होंने सारे रास्ते बंद कर दिए क्योंकि इसको सॉल्व करने पे आंसर बहुत ज्यादा दशमलव में जाएगा, और दशमलव में जाएगा तो दशमलव के बाद केवल एक अंक नहीं आएगा, दशमलव के बाद और भी अंक आएंगे। तो उन्होंने सारे रास्ते बंद कर दिए। जब सारे रास्ते बंद हो जाते हैं तो वहां पे एक ही रास्ता बचता है और वो होता है लगभग, जिसको इंग्लिश में कहते हैं अप्रोक्सीमेट सॉल्व करना। तो अब हम तीसरा और आखिरी ब्रह्मास्त्र का प्रयोग करेंगे, लगभग मानकर प्रश्न को सॉल्व करेंगे। तो भाई मेरी बात सुनना है ना, मुझे बताओ पंचानवे गुणा पंचानवे क्या होता है? पंचानवे में अगर पंचानवे का गुणा करें तो पांच और पांच होता है पच्चीस, नौ और दस होता है नब्बे। पंचानवे में पंचानवे का गुणा करने पर क्या आता है? नब्बे पच्चीस आता है। क्या आता है भाई? नब्बे पच्चीस आता है। ठीक है, अच्छा नब्बे पच्चीस को अगर मैं सौ का भाग दे दूं तो देखना, इस जीरो से इस जीरो को मैंने काटा तो मेरे पास बचा सात, मेरे पास बचा एक सौ पांच। मैं सात और एक सौ पांच का भी गुणा कर लेता हूं, सात और एक सौ पांच का गुणा करेंगे तो सात सौ पैंतीस आएगा। नब्बे पच्चीस को अगर मैं सौ से भाग दे दूंगा तो ये नब्बे दशमलव पच्चीस आएगा। नब्बे पच्चीस में सौ का भाग दिया तो नब्बे दशमलव पच्चीस आया, और अभी भी आपके पास सौ बचा है। अभी भी क्या बचा है? सौ बचा है। तो दशमलव पच्चीस है तो मैं इसको छोड़कर चलता हूं कि छोड़ो यार, इस इतना भी क्या चिंता करना है ना। जीरो से आपका जीरो काट दिया, नौ इंटू पांच पैंतालीस, नौ इंटू तीन सत्ताईस, सत्ताईस में चार जोड़ दिया इकतीस, नौ इंटू सात तिरसठ, तिरसठ में तीन जोड़ दिया छेछठ, और नीचे दस का आपने भाग दे दिया। ठीक है, यहां तक मामला क्लियर है आपको सारा। और हमने एकाध कहीं पे कुछ करा होगा एक्चुअल में, ठीक है, ये 661 नहीं, अगर 70 मानेंगे तो ये छेछठ दशमलव पंद्रह के आसपास आएगा। ठीक है, अब मेरी बात बहुत ध्यान से सुनना। आपने साठ रुपए की चीज को, साठ रुपए की चीज को छेछठ पंद्रह में बेचा, साठ रुपए की चीज को अगर छेछठ पंद्रह में बेचा, मतलब आपने कितने का लाभ कमाया? 615 का। किस पर कमाया? 60 पर, मल्टीप्लाई बाय 100। और वैसे भी दिख रहा है कि 60 का 10% 6 रुपए होता है। आप इसको मत इतने पे जाओ और डर जाओगे। आपने कितने रुपए का लाभ कमाया? 6 रुपए और समथिंग समथिंग का। 60 का 10% 6 रुपए होता है और यहां 10% से थोड़ा ज्यादा ही लाभ कमाया है, तो आपने 10% से थोड़ा ज्यादा ही लाभ कमाया है, तो आपका आंसर क्या आ जाएगा? 10.5। इतना समझ में आया कि नहीं आया? नौ पांच पैंतालीस का पांच चार, नौ इंटू तीन सत्ताईस और चार, ठीक तो है? ठीक है, अगर पूरा पूरा ले लोगे ना तो एक बार के लिए आपको आंसर एग्जैक्ट मिल जाएगा। हम लगभग मानकर कर रहे हैं। एक बार फिर से मैं आपको समझा रहा हूं, ये तो आपको समझ में आ गया 60, तिरसठ और 70। आपने अंकित मूल्य को 5% बढ़ाया और दो बार 5-5% की छूट दी, यानी पंचानवे पंचानवे परसेंट कर दिया। पंचानवे और पंचानवे का अगर गुणा करते हैं तो वो कितना आता है? नब्बे पच्चीस आता है। मैंने 7 और 105 में गुणा किया। अच्छा, ये एक 10 बच गया था ना, ठीक है, एक 10 हमारे पास यहाँ पे बच गया था। तो 7 और 105 का गुणा करा 735, 100 का भाग दिया तो 90 25, तो मैंने केवल उसको 90 मान लिया, ठीक है। और इसको सॉल्व करा, नीचे दो अंक के बाद दशमलव है। 60 रुपए की चीज को अगर छेछठ में बेचोगे तो 10% से थोड़ा सा ज्यादा Profit आएगा, तो आपका आंसर हो सकता है 10.5। और आप विश्वास कीजिए, इससे आसान कुछ नहीं हो सकता। बनाया ही इतना कठिन है, आप जब इसको सॉल्व करोगे ना <clears throat> ये बहुत आगे जाएगा। ये छेछठ दशमलव है ना, हो सकता है 1 2 2 3 4 5 8 9, ये बहुत आगे जाएगा, ठीक है। और इतना आपके पास समय है ही नहीं करने का, तो इसलिए लगभग मान के ही आप कर सकते हो, उसी में अपना सबका भला है। पूरा करने से 11.5 आ ही नहीं सकता अज्जू मेरे भाई, तुम कैलकुलेटर लेकर निपटा लेना, आ ही नहीं सकता, ठीक है, इम्पॉसिबल। <clears throat> अप्रॉक्स कर रहे हैं, इसका इसका ये कतई मतलब नहीं कि हम गलत करेंगे, है ना, सही है, करके देख लेना आप। लेकिन मैं आपको क्या सिखाना चाह रहा हूं कि ये अस्त्र भी आपको चलाना पड़ेगा। SSC GD का आया हुआ सवाल है और कुछ सवाल ऐसे फंस जाते हैं जहां पे आप ईमानदारी से नहीं कर सकते, आपको लगभग मानकर करना पड़ेगा तभी आएगा, ठीक है। और मैं एक मिनट के लिए कैलकुलेटर का यूज कर लेता हूं आपके कहने पर। 70 गुणा 105 गुणा पंचानवे गुणा पंचानवे, ये देखो, इसको हल करने पे रियल में छेछठ दशमलव तीन तीन सात पांच जीरो आएगा, है ना। तो 60 की चीज को छेछठ दशमलव समथिंग में बेचोगे, आंसर दस परसेंट साढ़े दस परसेंट ही आएगा, संभव ही नहीं कुछ और आ जाए, ठीक है। चलिए भाई, अगला सवाल है तेरवा, SSC GD जनवरी 2023 का एक और बेहतरीन सवाल। ये शुद्ध हिंदी में लिखा है और ये शुद्ध इंग्लिश में है, है ना। बाकी आसान क्वेश्चन है। आपके पास चार ऑप्शन है, ठीक है। किस योजना में सब न्यूनतम छूट है? आपके पास चार ऑप्शन रखे हैं। पहला ऑप्शन है 10% और 20% के दो क्रमिक छूट। दूसरा ऑप्शन है बाय वन गेट वन, देखो इंग्लिश में देखते हैं, ये चलता है ना खूब, buy one get one. Buy five get three, पांच खरीदो तीन चीजें फ्री में ले जाओ। बाय फाइव गेट सिक्स, पांच खरीदो और छह फ्री में ले जाओ, है ना। और 10% और 20%, इन चारों में सबसे कम वाला डिस्काउंट क्या है? हम्म अज्जू कैलकुलेटर से कर लेना भाई, साढ़े दस परसेंट के आसपास ही आएगा, दशमलव में ग्यारह साढ़े ग्यारह तक की नौबत नहीं आएगी। अरे इसे देख के मत करो तुम लोग ना, बहुत पिटाई करने लायक हो। तुक्का मारने के लिए एक पैर क्या, मुझे लगता है एक चीटी उंगली पे खड़े रहते हो तुम। हाँ, क्वेश्चन देखा कि तुक्का मारना शुरू, इतने तेजी से आंसर आते हैं कि पहले ही पता चल जाता है कि तुम हल कर ही नहीं रहे हो, सिर्फ तुक्का मार रहे हो। <clears throat> देखो 10% और 20%, तो मैंने आपको अभी एक तरीका सिखाया था कि 10 प्लस 20 और 10 और 20, इसको एक बना लेते हैं। तो 10 और 20 कितना हो गया भैया 30, और 0 0 से ये गया तो कितना आ गया 2, 30 में से 2 गया तो कितना आ गया 28। तो आपको जो पहला वाला है 10 और 20% का डिस्काउंट, तो ये 30 नहीं है, ये 28% है, ठीक है। अब मैं आपको यह समझाता हूं बाय वन गेट वन।
बाय वन गेट वन। अपने विनर्स एप्लीकेशन पे चलता है बाय वन गेट फोर, ठीक है, एक खरीदो चार कोर्स हम फ्री देते हैं और एक्चुअल में देते हैं, है ना। तो बाय वन गेट वन का मतलब क्या है? <clears throat> बाय वन गेट वन का मतलब है कि आपने लेकर आए दो चीजें, पैसा एक का ही दिया, सुनना बात ध्यान से, लाए एक, एक फ्री में मिला, तो कितनी चीजें लाए भाई? दो चीज लाए, पैसा कितने का दिया? एक का। तो एक बटे दो का मतलब क्या होता है? एक बटे दो का मतलब होता है fifty percent discount. Buy five get three, है ना, आपने लाए कितना? पांच खरीदो तीन मुफ्त पाओ, समझ रहे हो बात? तो इसका मतलब यह है कि आपने टोटल लाए कितने? तीन, और फ्री में कितना मिला? सॉरी, लाए कितना? आठ, फ्री में कितना मिला? तीन। तो तीन बटे आठ और मल्टीप्लाई बाय सौ, तो तीन बटे आठ का मतलब क्या होगा? बारह तिया छत्तीस, सैंतीस दशमलव पांच, थर्टी सेवन पॉइंट फाइव। पांच लाओ छह मुफ्त ले जाओ, पांच का पैसा दो छह मुफ्त ले जाओ, तो छह और पांच ग्यारह, ग्यारह खरीदने पे छह फ्री में मिला। इसको अगर आप सॉल्व करोगे तो ये आएगा चौवन चौवन, फिफ्टी फोर पॉइंट फिफ्टी फोर, ठीक है भाई। तो अगर पहला ऑप्शन उठाओगे तो अट्ठाईस परसेंट का डिस्काउंट, दूसरा उठाओगे फिफ्टी परसेंट, तीसरा उठाओगे साढ़े सैंतीस, चौथा उठाओगे चौवन। किस योजना में सबसे कम है, न्यूनतम है, सबसे कम डिस्काउंट कहां है? योजना क्रमांक एक में, स्कीम नंबर वन में। सी आपके प्रश्न का आंसर है। आया समझ में? वेरी गुड, क्लियर है भाई, है ना। मैं आपको एक क्वेश्चन थोड़ा सा इसको समझा देता हूं। जैसे इन्होंने क्या कहा, बाय फाइव गेट थ्री, तो आप ना अपने हिसाब से सोचो, कभी भी ऐसे सवाल आए खुद के हिसाब से सोचो। आप ये बताओ कि आपने पैसा दिया पांच का, फ्री में मिला तीन, तो आप लेकर आ गए आठ चीजें और उसमें फ्री फोकट में कितनी मिली? तीन। पैसा पांच का दिया, तीन फ्री मिली, बाय फाइव गेट थ्री मतलब खरीदो पांच, तीन फ्री में मिलेगी, तो चीजें कितनी उठा के लाए? आठ, फ्री में कितनी मिली? तीन। तो आपको इससे पता चलता है कि आपको कितने का डिस्काउंट मिला। सो दिस इज 37.5%। अब आप शायद समझ गए होंगे, <clears throat> ठीक है। हाँ कपड़ों पे खूब चलता है ये। ये इसी का इंग्लिश वर्जन है। चलो भाई, एक कार को 10, 12, 15, 20 चार डिस्काउंट पे दिया और उसका विक्रय मूल्य इतना हो गया, अंकित मूल्य क्या है? देखो हमें नहीं पता उसका अंकित मूल्य क्या है। पहले आपने 10% का डिस्काउंट दिया, 100 में से 10 गया। फिर 12% का डिस्काउंट दिया, 100 में से 12 गया। 15% का डिस्काउंट दिया, 100 में से 15 गया। 20% का डिस्काउंट दिया, 100 में से 20 गया। और इन चारों डिस्काउंट को देने के बाद उसका प्राइस क्या हो गया? 168300। ठीक है भाई, तो आप इन चारों को उठा के नीचे ले जाना और इसको पूरा पूरा सॉल्व कर लेना। कर लोगे? इसमें डिजिटल सम नहीं लगेगा, परेशान मत होना। तो मैं आपको यह सवाल होमवर्क में दे रहा हूं, सब लोग कमेंट करके मुझे बताना कि इसका आंसर क्या आएगा। ठीक है, और ये सवाल तो ठीक है, हम एक डिस्काउंट का एक सेशन और रखेंगे क्योंकि आज पूरे टाइप नहीं हो पाए हैं, तो एक डिस्काउंट का सेशन फिर कभी रख लेंगे, तो मैं आपको कवर करवा दूंगा, है ना। आज के क्लास के नोट्स मैं टेलीग्राम पे शेयर कर रहा हूं, दो मिनट के अंदर क्लास के खत्म होते ही मिलेंगे, डाउनलोड कर लेना, प्रॉपर बेसिक और सारी चीजें मिलेंगी। और कल कल हम क्लास ना रखते हुए कल रात को आठ बजे मैं आपसे लाइव रूबरू होने वाला हूं और कल एनटीपीसी का आपको पूरा पोस्टमार्टम करके बताऊंगा। उसके बाद एक दिन ग्रुप डी के बारे में भी बता दूंगा। तो क्या एग्जाम कैसे होती है, सिलेबस क्या होता है, सैलरी कितनी मिलती है, कौन से पद मिलते हैं, क्या प्रोसेस होती है, सब कुछ मैं आपको कल बताऊंगा। तो कल रात आठ बजे आप संडे स्पेशल सेशन में जुड़िएगा। इसके बाद हमारी जो नेक्स्ट क्लास होगी वो शेषफल पर आधारित होगी, रिमाइंडर पर बेस्ड होगी। तो मंडे आठ बजे हम रिमाइंडर वाले सवाल करेंगे, क्योंकि इस हफ्ते का हमारा यही शेड्यूल है तो हम इसी को फॉलो करेंगे। अगले हफ्ते जो इस हफ्ते में कमी रह गई या जो पूरा नहीं हो पाया, अगले हफ्ते उसका फिर से पार्ट टू ले आएंगे, करेंगे सब कुछ, उसकी चिंता आप ना करें, है ना। और प्लेलिस्ट बनी हुई है, इसको आप लोग देख लेना। Digital sum by Aditya Patel आप यूट्यूब पे सर्च करना। और कल संडे है, अगर आपने वीडियो नहीं देखे देख लेना, बहुत काम की चीज है भाई, है ना। और एलपी का बैच स्टार्ट हो चुका है, बहुत ही कम फीस में ये है। और अगर आपको मेरी maths की, रीजनिंग की, इंग्लिश और बाकी सभी किताबें चाहिए तो आप, बहुत सारी किताबें हैं, इतिहास की, बायो की, कंप्यूटर की, है ना, हिंदी की, इंग्लिश की, रीजनिंग की। और ये रीजनिंग और maths में तो पूरा क्यूआर वाला सॉल्यूशन है, तो आप क्यूआर सॉल्यूशन के साथ किताबें ले सकते हैं। आपको अगर कोई भी कोर्स लेना है, आपको मुझसे maths पढ़ना है तो maths फाउंडेशन ले सकते हो, सीजीएल की तैयारी करनी तो SSC CGL का पूरा कोर्स ले सकते हो, जीडी का, रेलवे का। और अगर आपको पब्लिकेशंस, किताबें ऑर्डर करनी है तो आप विनर्स पब्लिकेशन ऐप से किताबें ऑर्डर कर सकते हैं।
उम्मीद है आज के सेशन में भी आपको अच्छा लगा होगा। आपके कमेंट्स का मुझे इंतजार रहेगा। इस सेशन के एंड होने के बाद कमेंट करके अपनी दिल की बातें, अपनी दिल की जो भावनाएं हैं वो जरूर मेरे साथ शेयर करिएगा, है ना। तो कल रात आठ बजे मिलते हैं, एनटीपीसी के डिटेल में चर्चा करते हैं। और मुझे लगता है कि आप सबको उसका एग्जाम देना चाहिए, पर क्यों आपने अभी तक नहीं सोचा कि देना चाहिए, क्योंकि पता ही नहीं है। तो पहले पता करो किसी चीज को, फिर तय करो कि आपके लिए सही है या गलत। तो कल रात को आठ बजे उसमें हम मिलेंगे। ओके, चलिए भाई, जय हिंद, खुश रहिए, मस्त रहिए, मुस्कुराते रहिए, अपना ध्यान रखिए। Thank you.